आपका एक बार Just well classes में स्वागत है। हम आपकी बायोलॉजी टीचर निधि पांडे लेकर आए आपके लिए एक दो तीन चार टोटल, हाँ जी बिल्कुल चार से छह नंबर पर आने वाला एक सवाल जो है पुष्प की संरचना। ठीक है, इस पर हर सवाल मतलब बोल सकते हैं कि हर साल इस पर एक सवाल जरूर मिलता है। तो आज की क्लास में हम कोशिश करेंगे कि आपको ये टॉपिक इतने अच्छे से, तुमसे होता है ना जादू वाला, एक बहुत पहले हमने एक सीरियल देखते थे, उसमें ऐसे वो छड़ी घुमाती थी और तुरंत जादू हो जाता था। वैसे ही सिर्फ आपका पाँच से छः मिनट लेंगे और ये छः नंबर आपको हम दे कर जाएंगे। ठीक है, क्योंकि हम हैं आपकी परी। ठीक है, बायोलॉजी की परी। ठीक है, लोग बायोलॉजी के क्वीन होते हैं, हम बायोलॉजी की परी हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फिगर से समझो। ठीक है, ये हमारा क्या है, एक पूरे फ्लावर का फिगर है, स्ट्रक्चर है फ्लावर के बारे में। अब हम लोगों को लिखना कैसे है, एग्जाम में सवाल कैसे आते हैं, ये हम आपको बताएंगे। ठीक है, अभी यहाँ फोकस करना है। ये हमारा फ्लावर है, फ्लावर का ये जो नीचे वाला भाग दिखाई दे रहा है इसको कहते हैं पुष्पासन, जिसपे पुष्प पूरा टिका रहता है। ठीक है, फिर उसके बाद आपको ये जो हरे कलर की पत्तियां दिखाई दे रही हैं दोनों तरफ, इसे कहते हैं बाह्य दल। इसे क्या कहा जाता है, बाह्य दल, या फिर इंग्लिश में कहते हैं सेपल। उसके बाद आपको ये सेंटर में, ठीक है, ये आपको इस तरीके का संरचना दिखाई दे रहा होगा यहाँ, इसे कहा जाता है नर भाग यानी पुंकेसर। ठीक है, फिर अगला आता है आपका यहाँ पर मादा भाग। ठीक है, अभी फिगर समझ में नहीं आ रहा, हम आपको बनाकर समझा देते हैं। ठीक है, बहुत सिंपल सा। सबसे पहले देखो कुछ इस तरीके की संरचना दिखाई देगी, इसको कहते हैं पुष्पासन। इस पुष्पासन के ठीक ऊपर पाया जाता है हमारा मादा भाग। ठीक है, पुष्पासन के ठीक ऊपर स्थित होता है। अगला, पुष्पासन के चारों तरफ, ठीक है, पुष्पासन के चारों तरफ आपको इस तरीके से नर भाग दिखाई देगा। ये हमारा क्या है, नर भाग है। नेक्स्ट आपका है अगला, ध्यान से देखना, उसके पुष्पासन के ठीक अगल बगल इस तरीके से आपको पत्तियां दिखाई देंगी। ये हमारा क्या कहलाता है, बाह्य दल। ये क्या कहलाता है, बाह्य दल कहलाता है। उसके बाद आपको किसी भी फ्लावर में रंग बिरंगी पत्तियां तो जरूर दिखाई देती हैं। ठीक है, फ्लावर में आपको रंग बिरंगी पत्तियां हंड्रेड परसेंट आप देखे होंगे, वो रंग बिरंगी पत्तियां हमारा दल कहलाता है। तो ये रहा पूरा एक फ्लावर का कंप्लीट स्ट्रक्चर। आप अपने एग्जाम में इस तरीके से भी बना सकते हो। ठीक है, अब नामकरण कर दिया जाए। नीचे वाला भाग हमारा क्या कहलाता है, ये कहलाता है पुष्पासन। ठीक है, पुष्प का आसन, पुष्प जिसपे टिका रहता है या फिर कह सकते हैं कि पुष्प जिससे जुड़ा होता है हम उसे क्या कहते हैं, पुष्पासन कहते हैं। अगला, पुष्प के चारों तरफ हरे रंग की जो छोटी-छोटी पत्तियां दिखाई दे रही उन्हें कहते हैं बाह्य दल। ठीक है, क्या कहते हैं? बाह्य दल कहते हैं। बाह्य दल के बाद ऊपर की तरफ आपको रंग बिरंगी पत्तियां दिखाई दे रही हैं। हर पौधे में, हर पौधे का अलग फूल होता है और फूल का रंग अलग होता है। ठीक है, जैसे गुड़हल का फूल देखोगे तो आपको लाल, ठीक है, डार्क रेड मिल जाएगा। फिर आप अगर रोज को देखो तो रेड हो जाएगा, आप कमल को देखो तो गुलाबी पंखुड़ियाँ, गेंदे के फूल में पीली पंखुड़ियाँ, यानी हर फूल का रंग क्या है, पत्तियों का रंग जो है, दल का रंग है वो अलग-अलग है। ये दल का रंग अलग होता है और ये काम क्या करते हैं, कीटों को अपनी तरफ आकर्षित करने का। ठीक है, तो इन रंग बिरंगी पत्तियों को हम क्या कहते हैं, दल कहते हैं। उसके बाद इस दल के ठीक बगल में, ठीक है, हमारा ये सबसे सेंटर में क्या पाया जाता है, मादा भाग। ये याद रखना, सबसे सेंटर में मादा भाग, और मादा भाग के चारों तरफ हमारा पुष्पा, आपका मतलब पुष्प का पुष्पासन से जुड़ा हुआ नर भाग पाया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं। ठीक है, जिसे क्या कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं। और ये पुंकेसर हमारी पंखुड़ियों से, ठीक है, जो रंग बिरंगी पंखुड़ियां हैं उनसे ढकी हुई होती हैं, और मध्य में पाया जाता है स्त्री केसर यानी मादा भाग। ठीक है, तो इस प्रकार से अगर पुष्प को हम लोग ध्यान से देखें तो हमें क्या पता चला, पुष्प के टोटल आपको कितने, चार भाग, मुख्य चार भाग है जिनको पढ़ना है। कौन कौन सा? सबसे पहला आपका बाह्य दल, दूसरा होता है दल, तीसरा होता है हमारा पुमंग, ठीक है, पुंकेसर, सॉरी, तीसरा होता है पुंकेसर, और चौथा होता है स्त्री केसर। ठीक है, जब तक ये सब अकेले रहते हैं, ठीक है, अगर किसी फूल में केवल एक, एक बाहर हरी पत्ती दिखाई देगी तो उसको बाह्य दल कहेंगे। अगर किसी फूल में केवल एक पत्ती, आपको पता है एक नहीं होता है, बहुत सारे पत्तियां होती हैं, लेकिन अगर एक पत्ती को हम निकाल कर पूछे ये क्या है तो आप बोलोगे दल है। ठीक है, अगर आप किसी फूल के अंदर केवल एक नर भाग को उठाओगे तो उसको पुंकेसर कहेंगे। अगर किसी फूल के अंदर केवल एक मादा भाग पाई जाएगी या फिर केवल एक मादा भाग के बारे में बात करोगे तो उसे स्त्री केसर कहते हैं। अब आ जाइए बाह्य दल। अब एक बाह्य दल तो होता नहीं है, बहुत सारे बाह्य दल होते हैं, तो बाह्य दलों का समूह बाह्य दल पुंज कहलाता है। क्या कहलाता है? बाह्य दल पुंज कहलाता है। वैसे ही दलों का समूह क्या कहलाता है? दल पुंज कहलाता है। ठीक है, दलों का समूह क्या कहलाएगा?
दलपुंज कहलाएगा। नेक्स्ट है पुंकेसर, ठीक है, पुंकेसर का समूह क्या कहलाता है? पुमंग कहलाता है, ठीक है। पुंकेसर, अगर किसी फूल में केवल एक नर भाग है तो पुंकेसर कहेंगे, एक से ज्यादा है तो उसके समूह को पुमंग कहते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं स्त्री केसर। स्त्री केसर अगर अकेला है तो हम उसे क्या कहेंगे? केवल स्त्री केसर, ठीक है। अगर एक पुष्प में केवल एक नर भाग है तो उसको स्त्री केसर कहते हैं, और अगर वो आपका दो से ज्यादा है तो हम उसको ग्रुप में क्या कहते हैं? जायांग, ठीक है। अब देखो इन चारों को, ठीक है, इन चारों को हम क्या करते हैं? चक्रों में बांटते हैं, ठीक है। इन चारों को हम चक्र में बांट सकते हैं, ठीक है। सबसे बाहर कौन सा पाया जाता है? बाह्य दल, इसीलिए इसे प्रथम चक्र कहा जाता है, ठीक है। इसीलिए इसे क्या कहते हैं? प्रथम चक्र। इसके ठीक नीचे पाया जाता है दल, इसीलिए ये हमारा द्वितीय चक्र कहलाता है, ठीक है। उसके ठीक नीचे आपको मिलेगा पुंकेसर, इसको कहते हैं तृतीय चक्र। और हमारा पुमंग के ठीक नीचे पाया जाता है जायांग, जिसे कहते हैं आखिरी या फिर अंतिम चक्र, या फिर आप चौथा भी बोल सकते हो, अंतिम भी बोल सकते हो, ठीक है। ये हमारे टोटल हो गए कंप्लीट। हमने बताया पुष्प के चार भाग, बाह्य दल, दल, पुंकेसर, स्त्री केसर। बाह्य दलों का समूह बाह्य दल पुंज कहलाता है, दलों का समूह दलपुंज कहलाता है, पुंकेसरों का समूह पुमंग कहलाता है, स्त्री केसरों का समूह जायांग कहलाता है, ठीक है। बाह्य दलपुंज प्रथम चक्र है एक पुष्प का, दलपुंज द्वितीय चक्र है, पुमंग तृतीय चक्र है और जायांग अंतिम चक्र है। अब इन चारों को हम दो भागों में, ठीक है, पुष्प के इन चारों को, ठीक है, पुष्प में ये जो चार भाग हैं इनको दो अंगों में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला होता है हमारा सहायक अंग, ठीक है, पुष्प के चार भागों को हम दो अंगों में डिवाइड करेंगे, सहायक अंग, दूसरा होता है आपका आवश्यक अंग, ठीक है। सहायक अंग में आपके दो प्रकार के, ठीक है, चार में से, ठीक है, हमारे पुष्प के कितने भाग हैं? चार भाग थे, कौन कौन सा? बाह्य दल, दल, ठीक है, पुंकेसर और अगला है स्त्री केसर, यही है, ठीक है। इनको हमने क्या किया, ग्रुप्स में बांटा। आपको कहा गया चार हैं, इन चार को क्या करना है, दो दो के ग्रुप में बांट देना है, ठीक है। तो आप सहायक अंग में क्या लिखोगे, सहायक अंग में फूल में, पुष्प में उपस्थित वह अंग, ठीक है, पुष्प का वह भाग जो जनन की क्रिया में केवल सहायता प्रदान करता है, इसका कोई काम नहीं है। सहायक अंग क्या होते हैं, ऐसे अंग पहला जो युग्मकों का निर्माण नहीं करेंगे, ये क्या है, युग्मकों का निर्माण नहीं करते, ठीक है, ये केवल सहायता प्रदान करते हैं।
ठीक है, और इनका अगर ये नहीं भी होंगे, ठीक है, अगर ये अनुपस्थित भी होंगे तब भी हमारा जनन का क्रिया होगा। ठीक है, इनकी अनुपस्थिति में भी जनन की क्रिया होती है, जनन की क्रिया होगी। ठीक है, ये तीन पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, क्या लिखा हमने? सहायक अंग पुष्प, सहायक अंग क्या लिखेंगे? पुष्प में उपस्थित वह भाग जो केवल जनन की क्रिया में सहायता प्रदान करता है, युग्मकों का निर्माण नहीं करता एवं उनकी अनुपस्थिति में भी जनन क्रिया संभव है, ऐसे अंगों को सहायक अंग कहते हैं। इसमें पुष्प के दो भाग आते हैं, कौन-कौन सा? पहला होता है बाह्य दल और दूसरा होता है दल। ठीक है, अब बात करते हैं आवश्यक अंग। किसी पुष्प का वह भाग जो युग्मकों का निर्माण करता है, जो युग्मकों का निर्माण करता है। ठीक है, दूसरा जो जनन की क्रिया में सहायता प्रदान कर रहा, ठीक है, जो जनन की क्रिया में क्या कर रहा है, सहायता प्रदान कर रहा है। ठीक है, और साथ ही साथ ये जनन के लिए आवश्यक है, बिना इसके जनन संभव नहीं है, बिना इसके, बिना इन अंगों के जनन संभव नहीं है, जनन संभव नहीं है। ठीक है, ये आपका कंप्लीट हो गया। ठीक है, हमने बताया पुष्प में चार भाग है, बाह्य दल, दल, पुंकेसर, स्त्री केसर। इनको दो अंगों में डिवाइड किया गया, पहला सहायक अंग, दूसरा आवश्यक अंग। सहायक अंग ऐसे अंग जो युग्मक का निर्माण नहीं करते, जो सहायता केवल प्रदान करते हैं और इनकी अनुपस्थिति में भी जनन क्रिया हो जाएगा। आवश्यक अंग ऐसे अंग जो युग्मक बनाते हैं, जिनका जो सहायता भी करते हैं और इनकी अनुपस्थिति में जनन कभी संभव नहीं है। इसमें भी हमारे दो भाग आते हैं। ठीक है, पुष्प के दो भाग आवश्यक अंग है, कौन-कौन सा? पहला है मादा, पहला, अ, ले सकते हैं हम लोग नर भाग जिसको कहते हैं पुंकेसर, और दूसरा है मादा भाग जिसको कहते हैं स्त्री केसर। ठीक है, पुंकेसर क्या करता है? पुंकेसर नर युग्मक बनाता है, नर युग्मक बनाता है, और स्त्री केसर क्या करता है? मादा भाग बनाता है। स्त्री केसर मादा युग्मक बनाता है। ठीक है, ये आपका टोटल पुष्प की संरचना हमने कंप्लीट कर दिया। एक चार्ट के माध्यम से, फिगर के माध्यम से हमने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है, अब अगर आप बताओ तो हम आपको इसके बारे में लिखकर भी बता सकते हैं। ठीक है, चलो लिख भी देते हैं। अगर एग्जाम में आया पुष्प की संरचना, जो आपके देखो कब कब आया है, 2022 में, 19 में, 17 में, 5 अंक का सवाल है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में यूपी बोर्ड 5 अंक और बिहार में लगभग 6 नंबर तक का सवाल इससे बनता है। ठीक है, सवाल है पुष्प की संरचना।
पुष्प की संरचना लिखेंगे। हमारे आसपास, हमारे आसपास चारों तरफ अनेक प्रकार के, चारों तरफ अनेक प्रकार के, अनेक प्रकार के रंग बिरंगे, रंग बिरंगे आक-, आकर्षित करने वाले, आकर्षित करने वाले पुष्प उपस्थित हैं, पुष्प उपस्थित हैं। यह, यह पौधे का, यह पौधे का जनन भाग है, जनन भाग है, क्योंकि इसके अंदर ही, क्योंकि इसके अंदर ही, इसके अंदर ही, अंदर ही नर तथा मादा भाग पाए जाते हैं, नर तथा मादा भाग पाए जाते हैं, मादा भाग पाए जाते हैं। इसलिए, इसलिए यह जनन स्थल भी है, इसलिए यह जनन स्थल। ठीक है, तुम लोगों के सामने आंसर लिख रहे हैं, ऐसा भी ना लगे कि कहीं से लिख कर ला दिए और सुना दिए आपको। ठीक है, डायरेक्ट आपके सामने आंसर लिख रहे हैं। क्लियर है? पुष्प क्या है? पादप का जनन अंग है और यह एक विशेष प्रकार का रूपांतरित प्ररोह होता है। नेक्स्ट पॉइंट लिखेंगे। ठीक है, इसके बाद यह एक विशेष प्रकार का, विशेष प्रकार का रूपांतरित प्ररोह है, रूपांतरित प्ररोह है। ठीक है, नेक्स्ट, एक पुष्प में निम्न भाग होते हैं, एक पुष्प में निम्न भाग, निम्न भाग होते हैं। ठीक है, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा लिख दिया जाए। पहला, पहला किसके बारे में लिखना है? बाह्य दल। ठीक है, प्रथम चक्र, बाह्य दल। ठीक है, लिखेंगे पौधों में, पौधों में पुष्प, पुष्प के पुष्पासन, पुष्प के पुष्पासन भाग के चारों तरफ, पुष्पासन भाग के चारों तरफ, चारों तरफ हरे रंग की, हरे रंग की छोटी-छोटी पत्तियां पाई जाती हैं, हरे रंग की छोटी-छोटी पत्तियां पाई जाती हैं, छोटी-छोटी पत्तियां पाई जाती हैं, पाई जाती हैं, जिसे बाह्य दल कहते हैं, जिसे बाह्य दल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट, एक पुष्प के अंदर, एक पुष्प के पास एक से ज्यादा, एक से ज्यादा बाह्य दल उपस्थित होता है, एक से ज्यादा बाह्य दल उपस्थित होता है, बाह्य दल उपस्थित होता है, उपस्थित होता है। इसलिए, इसलिए बाह्य दलों का समूह, इसलिए बाह्य दलों का समूह, समूह क्या कहलाएगा? बाह्य दल पुंज। ठीक है, बाह्य दल पुंज कहलाता है, बाह्य दल पुंज कहलाता है। ये आपका कंप्लीट। ठीक है, ये हमने क्या किया, बाह्य दल के बारे में आपको मेन पॉइंट लिखवा दिए। ठीक है, बाह्य दल के बारे में अभी देखो बचा है, अभी बाह्य दल खत्म नहीं हुआ है। सबसे पहला चीज, ठीक है, बाह्य दल, बाह्य दल, बाह्य दल पुष्प का, पुष्प का सहायक अंग है, सहायक अंग है जो जनन क्रिया में, जो जनन क्रिया में, जनन क्रिया में, क्रिया में केवल सहायता प्रदान करता है, केवल सहायता प्रदान करता है। ठीक है, पांच नंबर में है तो ऐसा थोड़े नहीं कि आप थोड़ा सा लिखकर छोड़ दोगे, कम से कम आपको डिटेल में समझाना है। Then आप डाल देना कार्य। कार्य क्या है? यह कली अवस्था में, यह पुष्प के कली अवस्था में, पुष्प के कली अवस्था में कली अवस्था में चारों ओर से घेरा रहता है, चारों ओर से घेरा रहता है, चारों ओर से घेरा रहता है, घेरा रहता है, ताकि उसको सुरक्षा प्रदान कर सके, ताकि ताकि पुष्प को पुष्प को सुरक्षा प्रदान कर सके। ठीक है, ये आपका कंप्लीट हो गया। क्लियर? ये आपका कंप्लीट बाह्य दल आपका खत्म हो चुका है। स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट स्टार्ट करना है दल। ठीक है, दूसरा स्टार्ट, दूसरा लिखना है दल। लिखेंगे पुष्प का रंग बिरंगा भाग, पुष्प का रंग बिरंगा भाग, रंग बिरंगा भाग, बिरंगा भाग जो पुष्प को आकर्षित बनाता है, जो पुष्प को आकर्षित बनाता है, आकर्षित बनाता है, आकर्षित बनाता है, दल कहलाता है, दल कहलाता है। ठीक है, सभी पुष्पों में दलों का रंग अलग-अलग हो सकता है। सभी, सभी पौधों के, सभी पौधों के पुष्पों का रंग, पुष्पों का रंग, पुष्पों का रंग भिन्न भिन्न भी हो सकता है, भिन्न भिन्न भी हो सकता है, हो सकता है। यह पौधे का द्वितीय चक्र होता है, यह पौधे का द्वितीय चक्र होता है, द्वितीय चक्र, चक्र एवं सहायक अंग होता है, एवं सहायक अंग होता है। ठीक है, क्लियर है इतना? आगे लिखेंगे दलों का समूह दलपुंज कहलाता है। ठीक है, दलों का समूह, दलों का समूह दलपुंज कहलाता है, दलपुंज कहलाता है। ये आपका कंप्लीट। कार्य लिख देना है। कार्य क्या लिखेंगे? लिखेंगे यह परागण क्रिया में, यह परागण क्रिया, परागण क्रिया के लिए, परागण क्रिया करने के लिए, करने के लिए कीटों को आकर्षित करता है, कीटों को, कीटों को अपने रंगों से आकर्षित करता है, अपने रंगों से आकर्षित करता है, आकर्षित करता है। ये हो गया कंप्लीट, ठीक है। दल आपका क्या है, कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आपका सहायक अंग खत्म हो गया, आवश्यक अंग पर आ जाओ, यानी अब हम लोग दो भाग और देखना है। कौन सा? पहला पुमंग, ठीक है। तीसरा हमारा भाग कौन सा है? पुमंग। लिखेंगे, पुमंग मत लिखो, पुंकेसर, ठीक है, पुंकेसर करो, पुंकेसर। इसमें लिखेंगे यह पौधे का, यह पौधे का आवश्यक अंग है, यह पौधे का आवश्यक अंग है, आवश्यक अंग है, अंग है, क्योंकि यह नर युग्मक है, क्योंकि यह, क्योंकि यह पुष्प का नर भाग है, क्योंकि यह पुष्प का नर भाग है, पुष्प का नर भाग है, भाग है, जो जनन की क्रिया करने के लिए, जो जनन की क्रिया करने के लिए, जनन की क्रिया की क्रिया करने के लिए, करने के लिए नर युग्मकों का, करने के लिए नर युग्मकों का निर्माण करता है, नर युग्मकों का निर्माण करता है, ठीक है। यह पुष्प का पुष्प का तीसरा चक्र होता है, यह पुष्प का तीसरा चक्र होता है, ठीक है। ये पॉइंट आपको लिखना है। नेक्स्ट आप क्या लिखोगे? अगला, नर भाग पुंकेसर कहलाता है, नर भाग पुंकेसर कहलाता है, कहलाता है, तथा इसका समूह, तथा इसका समूह पुमंग कहलाता है, तथा इसका समूह, इसका समूह पुमंग कहलाता है, पुमंग कहलाता है, ठीक है। अगला नेक्स्ट आपका है पुंकेसर के तीन भाग होते हैं, पुंकेसर के तीन भाग होते हैं, ठीक है, फिर आप क्या करना, एक फिगर बना देना इस तरीके से। ऊपर वाले को कहना परागकोश, ठीक है, ऊपर वाला परागकोश, उसके नीचे वाला वृंत और उन दोनों को जोड़ने वाला योजी। ठीक है, सिर्फ फिगर इतना लिख दोगे काम खत्म। ठीक है, ज्यादा आपको फिर इन तीनों के बारे में डिटेल में नहीं लिखना। जब बोलेगा पुष्प के नर जनन भाग को समझाइए तो फिर आप डिटेल में करना, वरना इतना लिख दोगे हो जाएगा। क्लियर, आपका नर भाग खत्म हो गया। अब आ जाओ मादा भाग और पुष्प का चौथा भाग जिसे कहते हैं हम स्त्री केसर। ठीक है, स्त्री केसर लिखेंगे। यह पुष्प का मादा भाग है, यह पुष्प का मादा भाग है, मादा भाग है जो जनन की क्रिया करने के लिए, जो जनन की क्रिया करने के लिए, जो जनन की क्रिया करने के लिए, करने के लिए मादा युग्मक का निर्माण करती है। मादा युग्मक, मादा युग्मक का निर्माण करती है, मादा युग्मक का निर्माण करती है। ठीक है, नेक्स्ट आगे, इसलिए यह पुष्प का, इसलिए यह पुष्प का आवश्यक अंग है, यह पुष्प का आवश्यक अंग है, आवश्यक अंग है। ठीक है, नेक्स्ट, यह पुष्प में सबसे अंतिम में, यह पुष्प में सबसे अंतिम, सबसे अंतिम एवं केंद्र में पाया जाता है। सबसे अंतिम में, अंतिम में केंद्र में, केंद्र में पुष्पासन के ऊपर स्थित होता है। केंद्र में पुष्पासन के ऊपर, पुष्पासन के ऊपर स्थित होता है, स्थित होता है। ठीक है, यह पुष्प का अंतिम चक्र कहलाता है, यह पुष्प का अंतिम चक्र कहलाता है, अंतिम चक्र कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट, पुष्प के, पुष्प के निम्न तीन भाग होते हैं। पुष्प के, पुष्प के स्त्री केसर के, स्त्री केसर के निम्न तीन भाग होते हैं, निम्न तीन भाग होते हैं। कौन कौन सा? पहला देखो इस तरह से फिगर बना लेना, ठीक है, फिगर बनाकर ही एक्सप्लेन करना है, ठीक है, विदाउट फिगर आंसर आपका अधूरा है। ऊपर वाला भाग वर्तिकाग्र, ठीक है, नीचे वाला वर्तिका और सबसे भीतर में आपका अंडाशय, ठीक है, केवल इतना। इसके अंदर आपका इस तरीके से संरचना बना लेना, इसका नाम लिखना उतना जरूरी नहीं है, अगर मन होगा तो आप बीजांड लिख देना, ठीक है। ये हमारा क्या है, एक पुष्प का, पुष्प के मादा भाग का पूरे भाग है। तो आपका हमने एक टॉपिक आज कंप्लीट कर दिया, पुष्प के संरचना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप पिछले साल के पेपर्स उठा लेना। ये पांच नंबर के सवाल है जो आपका यूपी, बिहार, एमपी, राजस्थान, झारखंड में हर साल पूछा जा रहा है। तो सभी बोर्ड के बच्चे इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करें, इसको डिटेल में समझें और हाँ, लिखने का आदत अभी से बनाना स्टार्ट करें, समय बहुत कम रह गया है। प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट, जितना प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा आप उस चीज़ में परफेक्ट बनते जाओगे। तो कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का, ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना, फिगर बनाने का और फिगर बना के आंसर लिखने का, ठीक है। तो आप लोग क्या करना है घर पर, रोज आप लोग अपने से कोई एक क्वेश्चन उठाओ, एक टॉपिक उठाओ और उस पर अपना आंसर खुद से लिखिए और फिर अपने आप को क्या करो, एनालाइज करो कि हम लोगों की तैयारी कैसे चल रही है, कहाँ पे कमी आ रही है, कहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। तो कोई ना, आज की क्लास में बस इतना ही। मिलेंगे अब आपसे ऐसे ही एक और बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए और Just well classes से जुड़े रहिए। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, शेयर भी कीजिए।